Hello everyone, welcome to Bandanaacademy. तो जैसा कि आपके बहुत दिन से अभी evs की क्लास नहीं हुई थी, आज मैं आपके लिए फिर से evs का प्रैक्टिस लेके आई हूँ और जल्दी ही आपकी ncert की क्लासें भी शुरू होंगी evs की फर्स्ट की। तो आज चलो शुरुआत करते हैं। आज का हमारा प्रैक्टिस सेट है और इसे हम पूर्ण करते हैं। आप बिना अपना समय गंवाए हुए और प्रैक्टिस सेट ज़्यादा से ज़्यादा लगाया करें, क्योंकि जितने ज़्यादा आप प्रैक्टिस सेट लगा लोगे उतनी ही आपकी pedagogy पर पकड़ बनेगी, प्रश्नों का लेवल आपको पता चलता है। इसीलिए मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा PYQ, अ, लगवाती रहती हूँ और सभी विषयों के आपको PYQ channel पर कराए जा रहे हैं। तो आपका पहला प्रश्न है, एक शिक्षिका evs शिक्षण के लिए अपने शिक्षार्थियों के साथ तुल्यकालिक यानी सिंक्रोनस संप्रेषण का चयन करना चाहती है, वह निम्नलिखित में से किसे चुनेगी? तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपका ये जो तुल्यकालिक, अ, संप्रेषण होता है यानी सिंक्रोनस, अ, संप्रेषण होता है, ये क्या होता है? ठीक है, संप्रेषण तो आप सब जानते ही हो। तुल्यकालिक का अर्थ होता है यानी, अ, आमने सामने वाला। ठीक है, आमने सामने, अ, यानी एक टीचर और, अ, बच्चे, अ, दोनों में एक संप्रेषण होता है। ठीक है, कुछ निश्चित समय के लिए होता है और जैसे टीचर कोई प्रश्न पूछ रहा है और बच्चा उसका उत्तर दे रहा है या कोई भी चीज़ समझा रहा है। ठीक है, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो phone call, pre recorded video, teleconferencing. अब, अ, फ़ोन कॉल पर क्या होगा कि, अ, मतलब एकदम संप्रेषण इतना अच्छा नहीं बन पाएगा। ठीक है, यानी सबसे अच्छा आपको देखना है। और प्री रिकॉर्डिंग, अ, वीडियो, अगर आप, अ, कोई भी रिकॉर्डिंग वीडियो, अ, दि-, बच्चों को दिखा रहे हो तो फिर मैंने यानी बच्चे उसमें अपना मतलब भाग नहीं कर पाएंगे, यानी दोनों की भागीदारी इसमें होनी चाहिए। ठीक है, तो फिर इसमें बच्चे भागीदारी नहीं कर पाएंगे और यही आपकी टेली, अ, कॉन्फ्रेंसिंग में भी हो जाएगा। और ईमेल, सोशल मीडिया पोस्ट और फ़ोन कॉल ये भी नहीं होगा आपका। तो इसमें राइट आंसर है आपका वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। ठीक है, या फिर ऑनलाइन चैट सत्र या फिर फ़ोन कॉल। ठीक है, फ़ोन कॉल आपका हो सकता है लेकिन इसमें ये दोनों आपके नहीं होंगे। ठीक है, और सोशल मीडिया पोस्ट भी नहीं होगा आपका, ईमेल भी नहीं होगा, यानी इनमें तो तीनों में से आपके, अ, होने चाहिए। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी हो सकती है, ऑनलाइन चैट में भी बच्चे और आप जिस किसी से भी, अ, करवा रहे हो या टीचर ही है, फ़ोन कॉल है, तो ये तीनों ही आपके तुल्यकालिक यानी सिंक्रोनस संप्रेषण के, अ, क्या है, माध्यम हैं। तो राइट आंसर आपका नंबर 4। अगला प्रश्न है आपका, यदि थीम यात्रा रेलवे स्टेशन evs में एक सामुदायिक संसाधन के उपयोग को दर्शाता है तो निम्नलिखित में से कौन पूरा करेगा? ठीक है, थीम क्या है आपकी? थीम है आपकी भोजन। तो जैसे आपकी रेलवे स्टेशन evs में एक सामुदायिक संसाधन के उपयोग को दर्शाता है, तो आपकी भोजन की थीम है, ये किसे सम, आ, मतलब, आ, क्या करेगा, किसको दर्शाएगा? कृषि फार्म, जंगल, दुकानदार और किसान। ठीक है, तो आपकी भोजन की थीम है, तो क्या जंगलों से भोजन प्राप्त होते हैं? नहीं होते हैं। दुकानदार से भी हमें भोजन प्राप्त नहीं होता है, अकेले हमें किसान से, ठीक है, किसान हमारे कृषि करते हैं। लेकिन ये क्या है कि मतलब एक सामुदायिक सामुदायिक संसाधन के उपयोग को दर्शाएगा, तो भोजन में सामुदायिक रूप में आपके हो गए कृषि फार्म। ठीक है, थोड़ा वीडियो आपकी लंबी हो जाती है क्योंकि मैं आपको पूर्ण पेडागॉजी के साथ ही प्रश्नों को सॉल्व करवाती हूँ, तो आप धैर्य के साथ वीडियो के अंत तक अवश्य बने रहें। आप यकीन मानिए, आप हमारे साथ जुड़िए तो सही, और आपकी अगर पूर्ण पेडागॉजी पर पकड़ न बने तो आप कहना। आप हमारे साथ ज़्यादा नहीं तो पाँच प्रैक्टिस सेट लगाइए, या फिर आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के पाँच प्रैक्टिस सेट देखिए, पाँच वीडियोज़ देखिएगा, और फिर आप स्वयं ही जान जाओगे कि आपकी पेडागॉजी पर पकड़ किस तरीके से बनती है। EVs शिक्षण के दौरान एक शिक्षक का बयान यानी प्रश्न जो विद्यार्थियों को स्वयं या अपने साथियों की प्रतिक्रियाओं से उत्तर को विस्तृत करने के लिए प्रोत्साहित करता है। ठीक है, विस्तृत करने के लिए। खोजपूर्ण प्रश्न, कंडीशनिंग, चेनिंग, परीक्षण और त्रुटि। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा खोजपूर्ण प्रश्न। अगला प्रश्न है, अनीता परिवार थीम को पढ़ाने के लिए एक इकाई योजना तैयार करती है, निम्नलिखित में से कौन सा उसकी योजना का शीर्षक होगा? ठीक है, यानी अनीता क्या पढ़ाना चाह रही है? परिवार थीम। और आपकी थीम कौन कौन सी है आपको पता होना चाहिए, आपकी थीम भी है और उप थीम भी है। परिवार, घुमंतु परिवार, परिवार के प्रकार एकल और संयुक्त, परिवार एक प्रकार के भीतर संबंध, परिवार संबंध, लिंग, भूमिकाएँ, व्यवसाय बदलते समय में सामाजिक सांस्कृतिक इकाई के रूप में। यानी उन योजना का शीर्षक आपसे पूछा है तो कौन सा शीर्षक आपका सबसे बेस्ट होगा? क्या घुमंतु परिवार है या एकल और संयुक्त परिवार, एक एक परिवार के भीतर संबंध, या फिर संबंध, लिंग, भूमिकाएँ, व्यवसाय बदलते समय में सामाजिक सांस्कृतिक इकाई के रूप। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर फोर। यानी इस आपके ऑप्शन में एक साथ ही बहुत सारी चीज़ें वो बच्चों को सिखा पाएगी। अगला प्रश्न है आपका, श्रीमती शीतल EVs की विभिन्न अवधारणाओं को समझाने के लिए प्राथमिक कक्षाओं में कहानियों और कविताओं का उपयोग करना पसंद करती हैं। उनके द्वारा कहानियाँ और कविताओं के प्रयोग का सबसे उपयुक्त तर्क है। यानी वो किस लिए इनका प्रयोग करती हैं, तो वो क्या तर्क उनका सबसे अच्छा क्या होगा? EVs के पाठ्यक्रम को पूरा करना, साथ ही साथ विद्यार्थियों का स्कूल में आने से पहले इनको सुना होना।
विद्यार्थियों को अपनी कविताओं और कहानियों को लिखने के लिए प्रोत्साहित करना, विद्यार्थियों को भाषा और संस्कृति में विविधता के बारे में जागरूक बनाना, पाठों को अधिक संवादात्मक, सुखद और दिलचस्प बनाना। तो देखो जब हम बच्चों को सबसे पहले कोई भी कहानियाँ, ठीक है, या कविताएँ बच्चों को सुनाते हैं तो इससे क्या होता है कि पाठों को अधिक संवादात्मक बना सकते हैं आप, सुखद बना सकते हैं और दिलचस्प बना सकते हैं। तो ये भी आपका राइट हो गया, ठीक है। फिर आपका विद्यार्थियों को भाषा और संस्कृत में विविधता के बारे में जागरूक जागरूक बनाना, ये भी ठीक है आपका। अब बात करते हैं कि EVs के पाठ्यक्रम को पूरा करना। आपको पाठ्यक्रम पूरा कराने पर बल नहीं देना है कहीं भी भी, ठीक है। और स्कूल में आने से पहले इसको सुना होना, ऐसा नहीं है कि बच्चे पहले से आपको सुना नहीं है, सुनाना नहीं है कोई भी चीज़ बच्चे को, आपको बच्चे को समझानी है, सिखानी है, ठीक है। और दूसरा देखते हैं तो ये आपका नहीं होगा। विद्यार्थियों को अपनी कविता और कहानियों को लिखने के लिए प्रोत्साहित करना, कविता और कहानी लिखने के लिए आप बच्चों को प्रोत्साहित कर सकते हैं। इससे क्या है, रचनात्मकता का विकास होता है बच्चों में। तो बी, सी और डी, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर तीन, बी, सी और डी। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प कक्षा एक से पाँच तक EVs पढ़ाने का एक मुख्य उद्देश्य है? ठीक है, यानी इन चारों ऑप्शनों में से आपको एक मुख्य उद्देश्य देखना है, ठीक है, मेन उद्देश्य आपको देखना है। स्वतंत्र रूप से व्यवहारिक क्रियाकलापों को करने के लिए कौशल प्राप्त करना, विद्यार्थियों को मिडिल स्तर पर विज्ञान पढ़ने के लिए तैयार करना, विषय की मूल अवधारणाओं की गहन समझ विकसित करना, शिक्षार्थियों को कक्षा के अधिगम को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ने में मदद करना। अब राइट आंसर आपका क्या होगा, तो राइट आंसर आपका नंबर फोर ही हो जाएगा, क्योंकि EVs का आपका मेन उद्देश्य तो यही है कि जो भी आपने कक्षा में बच्चे को पढ़ाया है तो वो उसे अपने जो बाहर का जीवन है उसका उसके साथ जोड़ सके, ठीक है, यानी कक्षा के अधिगम को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ने में मदद करना, ये आपका मुख्य उद्देश्य होना चाहिए। तो राइट आंसर आपका क्या होगा, नंबर फोर। अगला प्रश्न है, एक EVS शिक्षक कक्षा में एक प्रयोग प्रदर्शित करता है जिसमें एक अंडा पानी के गिलास में डूब जाता है लेकिन पानी में नमक मिलाने पर तैरता है। विद्यार्थियों की पूछताछ के लिए वह निम्नलिखित में से कौन सी सबसे उपयुक्त व्याख्या दे सकती है? ठीक है, यानी एक शिक्षिका है और वो बच्चों को ये प्रयोग करके दिखाती है, तो अब वो अपनी व्याख्या किस तरीके से दे सकती है? तो चारों ऑप्शनों में से आपको सबसे बेस्ट ढूंढना है। और CTET में आपके ज़्यादातर क्या होता है कि कभी-कभी चारों ऑप्शन सही होते हैं, लेकिन आपको इनमें से सबसे बेस्ट आंसर ढूंढना होता है, ठीक है। तो देखते हैं हम, प्रत्येक विद्यार्थी को पानी में विभिन्न वस्तुएं डालकर स्वयं निष्कर्ष निकालने दें। पानी के घनत्व के कारण अंडा तैरता है।
आप उच्च कक्षाओं में सही कारण सीखेंगे। अलग अलग मात्रा में नमक के साथ प्रयोग करें और उसका अवलोकन करें। तो सबसे राइट आंसर आपका क्या होगा? तो सबसे राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर फोर, यानी अलग अलग मात्रा में नमक के साथ प्रयोग करें और उसका अवलोकन करें। जब बच्चे अपने आप से एक्टिविटी करेंगे, ठीक है, यानी प्रत्येक विद्यार्थी को पानी में विभिन्न वस्तुएं डालकर स्वयं निष्कर्ष निकालने दें। आपको विभिन्न वस्तुएं नहीं डालनी है क्योंकि आपको आ, सिर्फ प्रयोग किस पे दिखाना है, अंडे पर, ठीक है। पानी के घनत्व के कारण अंडा तैरता है, ये आपको नहीं सिखाना है, ये भी आपका मतलब अच्छा नहीं होगा। आपको सबसे अच्छा आंसर देना होता है। तो अलग अलग मात्रा में नमक के साथ प्रयोग करें और उसका अवलोकन करें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन है आपका, EVS के सीखने के अवलोकन, पहचान, वर्गीकरण आदि से संबंधित प्रक्रिया कौशल के लिए उन्मुख होने की आवश्यकता है। तो इसमें आपका क्या होगा? तो ये आपका बिल्कुल सही है अभिकथन, ठीक है। यानी EVS के सीखने में जो अवलोकन है, पहचान है, वर्गीकरण है आदि से संबंधित जो प्रक्रिया है वो कौशलों के लिए उन्मुख होने की आवश्यकता है, यानी इससे कौशल बढ़ते हैं आपके। विभिन्न प्रक्रिया कौशल प्राप्त करने के माध्यम से EVS के सीखने के परिणामों को हासिल करने की संभावना होती है। तो ये भी आपका सही है, यानी ये इसका कारण है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर दो, यानी ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या है। अगला प्रश्न देखते हैं, एक EVS शिक्षक को योगात्मक मूल्यांकन के लिए प्रश्न तैयार करते समय डैश पर जोर देना चाहिए, यानी किस पर आप ज़्यादा जोर दे सकते हैं? प्रश्न पत्र की लंबाई और उद्देश्य। अब प्रश्न पत्र की लंबाई और उद्देश्य आपको नहीं रखने हैं, ठीक है, योगात्मक मूल्यांकन है आपका। प्रश्न पत्र की सामग्री, कवरेज और उद्देश्य, प्रश्न पत्र के कुल अंक और सामग्री और कवरेज, प्रश्न पत्र की लंबाई और कुल अंक। तो राइट आंसर आपका क्या होगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर दो, यानी प्रश्न पत्र की जो भी सामग्री है, कवरेज है और आपके उद्देश्य क्या है, ठीक है। तो राइट आंसर आपका हो गया नंबर दो। अब आपको प्रश्न पत्र की लंबाई नहीं देखनी है कि आपका प्रश्न पत्र कितना लंबा हो गया, ठीक है, उद्देश्य आपको देखने हैं लेकिन लंबाई नहीं देखनी है, तो ये आपका नहीं होगा। और प्रश्न पत्र के कुल अंक भी नहीं आपको देखने हैं, ठीक है, तो इसमें भी ये निगेटिव पॉइंट आ गया। और यहाँ भी प्रश्न पत्र की लंबाई और कुल अंक, यानी ये दोनों ही आपके निगेटिव है, तो आपका राइट आंसर हो गया नंबर दो। अगला प्रश्न देखते हैं, कक्षा थर्ड के विद्यार्थियों के लिए EVS में निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का परिणाम यानी अधिगम प्रतिफल नहीं है, आपको नहीं देखना है। और क्लास कौन सी आपकी थर्ड है। अच्छे और बुरे स्पर्श पर अपनी राय व्यक्त करना, देखे गए अनुभव किए गए मुद्दों पर आवाज़ उठाना और समाज की प्रथाओं से संबंधित करना, जैसे संसाधनों के स्वामित्व में भेदभाव, कुछ स्थानीय इंडोर आउटडोर खेलों में नियमों का अवलोकन करना, कक्षा की दिशाओं की पहचान करना। यानी आपको नहीं ढूंढना है और सीखने का परिणाम यानी अधिगम प्रतिफल नहीं है। अच्छे और बुरे स्पर्श पर अपनी राय व्यक्त करना, आपको ये सारी चीज़ें अब आपने देखा होगा कि EVs में बच्चों को सिखाई जाती है बैड टच और गुड टच, ठीक है। तो अच्छे और बुरे स्पर्श की राय व्यक्त बच्चों को अवश्य आनी चाहिए। देखे गए और कुछ स्थानीय इंडोर आउटडोर खेलों के नियमों का अवलोकन भी कर सकते हो। कक्षा की दिशाओं की पहचान करना, बच्चे छोटे क्लास के बच्चे होते हैं थर्ड की, तो उन्हें अपने क्लास की दिशाओं का पहचान अवश्य होनी चाहिए, ठीक है। पूर्व कौन सी है, पश्चिम कौन सा है, उत्तर कौन सा है, दक्षिण कौन सा है। लेकिन आपको नहीं, यानी अधिगम प्रतिफल में आपका नहीं आएगा, तो राइट आंसर आपका हो गया नंबर दो। यानी देखे गए अनुभव किए गए मुद्दों पर आवाज़ उठाना, इतने छोटे बच्चे आवाज़ कहाँ से उठाएंगे। समाज की प्रथाओं से संबंधित करना, जैसे संसाधनों के स्वामित्व में भेदभाव, इतनी समझ बच्चे में ये नहीं होती है इतनी सारी चीज़ों को सीखने की। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर टू। अगला प्रश्न है, आपको कक्षा थर्ड से पाँच तक के अपने विद्यार्थियों के लिए EVS पाठ्य पुस्तकों का चयन करना है। इस उद्देश्य के लिए निम्नलिखित में से कौन सा मानदंड सबसे उपयुक्त है? अब देखो उपयुक्त तो सभी हैं, लेकिन आपको सबसे उपयुक्त ढूंढना है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा, चलो देखते हैं। पुस्तक में चित्र बड़े और रंगीन होने चाहिए, ये होने चाहिए। भाषा सरल और विद्यार्थियों के मानसिक स्तर के अनुसार होनी चाहिए, ये भी होनी चाहिए, ये भी आपका सही है। पाठ्य पुस्तक को सचित्र और विद्यार्थियों के लिए आकर्षक होना चाहिए, ये भी होनी चाहिए, ठीक है। यानी आपके ये तीनों बिल्कुल भी कहीं भी इन तीनों में नेगेटिव पॉइंट नहीं है, लेकिन अब आपको सबसे उपयुक्त ढूंढना है। पाठ्य पुस्तक बाल उन्मुखी होनी चाहिए तथा लिंग, जाति, वर्ग और धर्म के आधार पर किसी भी रूढ़िवादिता या अपमानजनक व्यवहार से रहित होनी चाहिए। तो राइट आंसर आपका क्या होगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर फोर, ठीक है। यानी पाठ्य पुस्तक इसमें ज़्यादा है, ठीक है, ज़्यादा गुण है। सिर्फ आप बड़े चित्र रंगीन होने से काम नहीं चलने वाला है, सिर्फ भाषा सरल और विद्यार्थियों के मानसिक स्तर के साथ होने से भी आपका काम नहीं चलने वाला है, और विद्यार्थियों के लिए सिर्फ आकर्षित होना और सचित्र होने से भी काम नहीं चलने वाला है। आपकी जो पाठ्यपुस्तक है वो बाल उन्मुखी होनी चाहिए, यानी ठीक है। और इसके बाद लिंग, जाति, वर्ग, धर्म के आधार पर किसी भी रूढ़िवादिता नहीं होनी चाहिए, किसी की अपमानजनक व्यवहार भी नहीं होना चाहिए। तो राइट आंसर आपका हो गया नंबर फोर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिएगा।
अभी कथन है आपका प्राथमिक स्तर पर EVS में विषयों के बजाय थीम है। कारण है विषयों की तुलना में थीम आधारित EVS सीखना शिक्षकों और शिक्षार्थियों विद्यार्थियों के लिए आसान है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा? राइट आंसर यानी ये आपका सही तो है, लेकिन थीम आधारित EVS सीखना शिक्षकों और विद्यार्थियों के लिए आसान है, तो ये इसकी मतलब व्याख्या नहीं कर रहा है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर तीन, यानी ए और आर दोनों सही है, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। ठीक है, ये मतलब सही है लेकिन इसकी आ, कोई भी ये व्याख्या नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं, आप EVS के विद्यार्थियों के लिए व्यवहारिक गतिविधियों को प्रोत्साहित करना चाहते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया सबसे उपयुक्त है? ठीक है, ये व्यवहारिक गतिविधियां को आप प्रोत्साहित करना चाहते हैं। ग्लोब से नक्शा पढ़ना, विभिन्न देशों के सिक्के एकत्रित करना, उपलब्ध सामग्री से EVS किट विकसित करना, एक चार्ट पर विभिन्न पौधों के भागों को चित्र बनाना। ठीक है, तो व्यवहारिक गतिविधियों को प्रोत्साहित करना चाहते हैं तो निम्नलिखित में कौन सी क्रिया सबसे उपयुक्त होती है, यानी आप कौन सी क्रिया कर सकते हो? तो सिर्फ आपको ग्लोब ऐसे देख करके बच्चों को नक्शा बनाना तो ये भी नहीं होगा, विभिन्न देशों के सिक्के एकत्रित करना ये भी नहीं होगा, एक चार्ट पर विभिन्न पौधों के चित्रों को बनाना ये भी नहीं होगा। तो आपका हो जाएगा यानी उपलब्ध सामग्री से, आपके पास जो भी उपलब्ध सामग्री है उससे आप एक EVS किट विकसित कर सकते हैं। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा नंबर तीन। EVS के लिए रचनात्मक आकलन डैश है। सीखने के लिए आकलन, सीखने का आकलन, अधिगम के रूप में आकलन और सीखने के बारे में आकलन। तो राइट आंसर आपका क्या होगा ये आपको देखना है। ठीक है, तो सीखने के लिए आकलन आपका नहीं होता है, आपका सीखने का आकलन होता है। ठीक है, क्या होता है आपका? आपका होता है सीखने का आकलन या अधिगम। अच्छा, EVS के रचनात्मक आकलन पूछा है आपसे, तो सीखने के लिए आकलन आपका हो गया। सीखने का आकलन नहीं होता है, सीखने के लिए आकलन होता है, यानी आप बच्चों को सिखा सकते हो। थोड़ा मिस्टेक हो गई बोलने में हमसे, ठीक है, यानी इसका होगा आपका EVS के लिए रचनात्मक आकलन। तो आपको आकलन करना है बच्चे को, तो सीखने के लिए आकलन होता है, यानी आप बच्चे का आकलन करोगे तो आपका ये होना चाहिए कि बच्चे और इससे और भी ज़्यादा सीखें। ठीक है, सीखने का आकलन आपको नहीं करना है। फिर आपका सीखने का आकलन ये नहीं होगा, सीखने के बारे में आकलन और अधिगम के रूप में आकलन, अधिगम और सीखना यानी आपका दोनों एक ही है। तो राइट आंसर आपके हो गए ए और सी, ए और सी। तो राइट आंसर आपका हुआ नंबर तीन।
अगला प्रश्न देखते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि आपके सभी विषयों के PYQ आपको चैनल पर कराए जा रहे हैं और आपका जब तक एग्जाम होगा तब तक आपको ये PYQ चलते रहेंगे। साथ ही साथ आपको टॉपिक पर भी वीडियो मिल रही है और टॉपिक भी आपके पूरे कंप्लीट कराए जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपको नहीं कराए जाएंगे, सभी टॉपिक आपको कंप्लीट कराए जाएंगे। CDP के टॉपिक आपके चल रहे हैं। जल्द ही आपकी EVS की NCERT सीरीज शुरू होने वाली है। SST की भी क्लासें आपको मिल रही है और हिंदी के अभी PYQ शुरू नहीं हुए हैं, जल्द ही आपके हिंदी के भी PYQ शुरू होने वाले हैं। तो प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अब कथन है आपका, EVS में क्षेत्र भ्रमण प्रभावी शिक्षण शास्त्रीय रणनीति है। तो यानी EVS में क्षेत्र भ्रमण क्या है, एक प्रभावी शिक्षण शास्त्रीय रणनीति है। बिल्कुल आपका ये सही है। क्षेत्र भ्रमण वस्तुओं, घटनाओं और स्थानों की याददाश्त को बढ़ावा देती है, तो ये भी आपका सही है। देखो ये बिल्कुल मैंने सॉल्व कर दिया है। अब आपका इसका क्या आंसर होगा ये आपको हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताना है और इसका आ, मतलब आंसर हम अगली सीरीज में देंगे, यानी ट्वेंटी सिक्स से अगली वीडियो में प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, क्योंकि वीडियो आपकी थोड़ा बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है। तो इसका प्रश्न का उत्तर आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। आप बिल्कुल भी कमेंट नहीं करते हो, उत्तर नहीं देते हो, आप अवश्य किया करें। इससे मतलब आपको भी पता चलता है कि आपने कितना सीखा, ठीक है, आपने कितना सीखा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगले प्रश्नों के साथ। आज के लिए इतना ही। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।